एन डी ए सरकार चार सौ पार, अब की बार चार सौ पार। एन डी ए सरकार चार सौ पार के नारे लगा रहे हैं। चौबीस में चार सौ पार।
इन दो तस्वीरों को देखिए। पहली तस्वीर, वक्त रात के पौने ग्यारह बजे, जगह बीजेपी मुख्यालय। दूसरी तस्वीर तड़के तीन बजकर पंद्रह मिनट, जगह बीजेपी मुख्यालय। यानी रात को साढ़े चार घंटे प्रधानमंत्री मोदी बीजेपी मुख्यालय पर मौजूद रहे। पार्टी के दिग्गज नेताओं के साथ चुनावी मंथन किया। इस बैठक की अहमियत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी तड़के सवा तीन बजे बीजेपी मुख्यालय से निकले। एक एक सीट पर विस्तार से चर्चा हुई। ये है बीजेपी की चौबीस की चुनावी तैयारी। करीब साढ़े चार घंटे बीजेपी मुख्यालय में मैराथन बैठक के बाद pm modi निकले, वो भी तब जब आज सुबह ही उन्हें झारखंड और पश्चिम बंगाल के दौरे पर निकलना है। साथ ही प्रधानमंत्री के साथ बीजेपी अध्यक्ष jp nadda, गृहमंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह बीजेपी मुख्यालय पर मौजूद रहे। अलग अलग राज्य के नेताओं और पदाधिकारियों के साथ देर रात तक मंथन किया।
केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक रात भर बीजेपी कार्यालय में चली, जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद थे। उसके साथ ही साथ गृह मंत्री अमित शाह और अध्यक्ष jp nadda भी मौजूद थे। और ये माना जा रहा है कि जल्द ही जो पहली लिस्ट है उसको जारी किया जा सकता है, जिसमें कि तकरीबन सौ से डेढ़ सौ सीटों का यहाँ पर ऐलान किया जाएगा।
दो हज़ार चौबीस के चुनाव का शंखनाद होने से पहले एन डी ए चार सौ की रणनीति को लेकर आगे बढ़ रहा है। बीजेपी हर हाल में तीन सौ सत्तर प्लस और सहयोगी दल यानी एन डी ए के साथ सीटों के आंकड़े को चार सौ पार ले जाने का ब्लूप्रिंट तैयार किया जा रहा है। रणनीति को साकार करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी पार्टी के नेताओं के साथ दिन रात एक किए हुए हैं।
एन डी ए को चार सौ पार कराने के लिए भाजपा को तीन सौ सत्तर का माइलस्टोन पार करना ही होगा।
लिहाजा बीजेपी कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है, जिसके तहत बीजेपी मुख्यालय पर उत्तर प्रदेश, तेलंगाना, राजस्थान, छत्तीसगढ़, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और गोवा के मुख्यमंत्रियों के साथ ही पार्टी पदाधिकारियों की बैठक हुई। जानकारी के मुताबिक बीजेपी सबसे पहले उन सीटों पर फोकस कर रही है जिस पर उसे हार मिली थी। उत्तर प्रदेश की बैठक में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ दोनों डिप्टी सी एम भी शामिल हुए, जिसके बाद सहयोगियों के साथ सीट बंटवारे को लेकर करीब पचास प्रत्याशियों के नाम पर मोहर लग चुकी है।
सूत्रों के मुताबिक उत्तर प्रदेश की अस्सी सीटों में से सहयोगी दलों के लिए बीजेपी छह सीट छोड़ेगी, जिसमें बिजनौर और बागपत की दो सीटों पर आर एल डी, मिर्जापुर और रॉबर्ट्सगंज की सीट पर अपना दल एस, ओम प्रकाश राजभर की पार्टी एस बी एस पी को घोसी और निषाद पार्टी को संत कबीर नगर की सीट देना तय किया गया।
उत्तर प्रदेश की अस्सी की अस्सी लोकसभा सीट माननीय योगी जी या माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में इंडिया गठबंधन जो लड़ रहा है हम लोगों से, एन डी ए से, वो असफल है। कहीं जीतने की स्थिति में विरोधी पार्टियों के पास कोई ताकत नहीं है।
साथ ही यू पी की पचास सीटों के लिए प्रत्याशियों के नाम तय कर लिए गए। बस अब औपचारिक ऐलान होना बाकी है। बड़ी चुनावी जीत के लिए बीजेपी ने फूल प्रूफ प्लान तैयार कर लिया है। पिछले तीनों चुनावों के आंकड़ों को देखते हुए हारी हुई सीटों पर बीजेपी फोकस कर रही है और सबसे पहले उन्हीं सीटों पर प्रत्याशियों के नाम का ऐलान होगा जहां बीजेपी हारी थी। सबसे पहले देश भर की सीटों पर बीजेपी की हार जीत का विश्लेषण समझिए। पिचानवे सीट ऐसी हैं जहां तीन बार से बीजेपी लगातार जीत रही है। तिहत्तर सीट ऐसी हैं जहां पिछले दो बार बीजेपी जीती है। छिहत्तर सीटें ऐसी हैं जहां दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में कामयाबी मिली और तीन सौ चवालीस सीटें ऐसी हैं जहां कभी ना कभी बीजेपी जीत चुकी है, लेकिन एक सौ निन्यानवे सीटें ऐसी हैं जहां बीजेपी को जीत नहीं मिली है।
साथियों, ये तीन सौ सत्तर की ताकत देखिए। तीन सौ सत्तर जाने के कारण आज मैंने हिम्मत के साथ देशवासियों को कहा है कि अगले चुनाव में भाजपा को तीन सौ सत्तर दीजिए और एन डी ए को चार सौ पार कर दीजिए।
बीजेपी आलाकमान इन्हीं दो सौ सीटों पर सबसे ज्यादा फोकस कर रहा है और इसके लिए बीजेपी pm modi के चेहरे और विकास के एजेंडे के तहत तीसरी बार देश के सत्ता के सिंहासन पर काबिज करने की तैयारी कर रही है। राहुल मिश्रा के साथ bureau report, Zee Media, Delhi.
Zee News.